दोस्तों नमस्कार, हाजिर हैं एक बार फिर से आज की बड़ी और ताजा खबरों के साथ। बस आपसे निवेदन है, कृपया वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी बटन जरूर दबा दें। यही पहली बड़ी खबर, नुपुर शर्मा को सुप्रीम कोर्ट से मिली बड़ी राहत, गिरफ्तारी पर लगी रोक, अब 10 अगस्त को होगी अगली सुनवाई। आपको बता दें कि उच्चतम न्यायालय ने मंगलवार को भारतीय जनता पार्टी की पूर्व प्रवक्ता नुपुर शर्मा को बड़ी राहत देते हुए अगली सुनवाई तक उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि भविष्य में अगर उनके बयान को लेकर कोई भी अन्य एफआईआर दर्ज होती है तो भी नुपुर शर्मा के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं होगी। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश नुपुर शर्मा की उस याचिका पर सुनवाई के दौरान दिया है, जिसमें उन्होंने अपने खिलाफ दर्ज कई मामलों को दिल्ली ट्रांसफर करने के साथ ही गिरफ्तारी से राहत की मांग की थी। अगली बड़ी खबर, उद्धव ठाकरे को लगा सबसे बड़ा झटका, एकनाथ शिंदे के करीबी राहुल शेवाले होंगे लोकसभा में पार्टी के नेता, स्पीकर से मिली मान्यता। आपको बता दें कि लोकसभा अध्यक्ष ने शिवसेना के शिंदे गुट के 12 सांसदों की मांग पर लोकसभा में राहुल शेवाले को शिवसेना नेता के रूप में मान्यता दे दी है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने मंगलवार को इस बात की जानकारी दी। महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री रामदास कदम ने मंगलवार को राकापा प्रमुख शरद पवार पर गंभीर आरोप लगाया है। उन्होंने शरद पवार पर आरोप लगाते हुए कहा कि वो शिवसेना को तोड़ रहे हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि वे इसका सबूत शिवसेना अध्यक्ष उद्धव ठाकरे को दे चुके हैं। रामदास कदम ने मंगलवार को दावा किया है कि शरद पवार ने शिवसेना को व्यवस्थित रूप से कमजोर किया है। इतना ही नहीं, रामदास कदम ने यह भी कहा कि कुछ विधायकों ने इस पर चिंता व्यक्त की थी, लेकिन उद्धव ठाकरे शरद पवार से अलग होने को तैयार नहीं थे। रामदास कदम ने कहा कि मैंने उद्धव ठाकरे को पर्याप्त सबूत दिए हैं कि कैसे राकापा प्रमुख शरद पवार शिवसेना को तोड़ रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि अगर बाला साहेब ठाकरे आज जीवित होते तो उद्धव ठाकरे को राकापा और Congress के समर्थन से कभी भी मुख्यमंत्री नहीं बनने देते। पूर्व मंत्री ने आगे कहा कि उन्होंने महाराष्ट्र में सरकार बनाने के लिए एनसीपी और Congress के साथ में हाथ मिलाने के उद्धव ठाकरे के कदम का विरोध किया था। उन्होंने कहा कि मैंने उद्धव ठाकरे से कहा कि यह पाप करने जैसा है, बाला साहेब ठाकरे की आत्मा को इस व्यवस्था से शांति नहीं मिलेगी। आपको बता दें कि रामदास कदम की इस टिप्पणी के बाद अब महाराष्ट्र की राजनीति में और महाराष्ट्र की गलियारों में हलचल बढ़ गई है। और बड़ी खबर, शिवसेना के 12 बागी सांसदों को मिली वाई कैटेगरी की सुरक्षा, शिंदे गुट में जल्द होंगे शामिल। ये आपको बता दें कि महाराष्ट्र में शिवसेना के अंदर खाने चल रही उठापटक के बीच 12 बागी सांसदों को वाई कैटेगरी की सुरक्षा दी गई है। ये वही बागी सांसद हैं जिन्होंने लोकसभा अध्यक्ष को चिट्ठी लिखी थी। जानकारी के मुताबिक ये सुरक्षा रात से ही दी गई है। इन 12 सांसदों ने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को पत्र लिखकर राहुल शेवाले को नेता के तौर पर मान्यता देने का आग्रह किया था, जिस पर ओम बिरला ने उन्हें मान्यता प्रदान कर दी है। दरअसल ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि शिवसेना के 18 में से 12 सांसद शिंदे गुट के संपर्क में हैं। ये सभी सांसद उद्धव ठाकरे से अलग होकर अपना गुट बना सकते हैं। ऐसे भी कयास लगाए जा रहे थे कि ये सभी सांसद एकनाथ शिंदे को अपना समर्थन देने का ऐलान कर सकते हैं। ये इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि सोमवार को शिवसेना शिंदे गुट की ओर से बुलाई गई बैठक में शिवसेना के 19 में से 12 सांसद वर्चुअली शामिल हुए थे। और बड़ी खबर, एमएसपी को लेकर किसानों ने मोदी सरकार पर बोला बड़ा हमला, एमएसपी कमेटी में शामिल नहीं होगा संयुक्त किसान मोर्चा। यह आपको बता दें कि मोदी सरकार द्वारा फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य को प्रभावी बनाने समेत खेती से जुड़े अन्य विषयों को लेकर बनाई गई कमेटी से असंतुष्ट संयुक्त किसान मोर्चा ने कमेटी का बहिष्कार करने का ऐलान कर दिया है। किसान मोर्चा कमेटी ने साफ कर दिया है कि उसके प्रतिनिधि एमएसपी कमेटी में शामिल नहीं होंगे। केंद्र सरकार द्वारा एक दिन पहले जारी नोटिफिकेशन में संयुक्त किसान मोर्चा के तीन सदस्यों के लिए जगह छोड़ी गई थी। कुछ महीनों पहले सरकार ने एमएसपी कमेटी के लिए संयुक्त किसान मोर्चा से तीन नाम देने को कहा था, जिसके जवाब में संयुक्त किसान मोर्चा ने सरकार से कमेटी की रूपरेखा की जानकारी मांगी थी। सरकार द्वारा गठित एमएसपी कमेटी पर प्रतिक्रिया देते हुए संयुक्त किसान मोर्चा के नेता योगेंद्र यादव ने कहा कि संयुक्त किसान मोर्चा ऐसी कमेटी में कतई शामिल नहीं होगा। हम इस कमेटी को खारिज करते हैं और इसका बहिष्कार करेंगे, क्योंकि इस कमेटी के अध्यक्ष पूर्व कृषि सचिव संजय अग्रवाल ने तीन कृषि कानून बनाए थे। अर्थशास्त्री के नाम पर इन कानूनों के समर्थकों को रखा गया है। किसान संगठनों के नाम पर किसान आंदोलन के दुश्मनों और bjp आरएसएस के चाटुकार लोगों को लाया गया है। दूसरी तरफ संसद भवन के बाहर पत्रकारों से बात करते हुए कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि प्रधानमंत्री ने जो ऐलान किया था उसी के मुताबिक कमेटी का गठन किया गया है। इसमें सभी पक्षों को शामिल किया गया है। हमने संयुक्त किसान मोर्चा से नाम मांगे, लेकिन उन्होंने नाम नहीं दिया, तो हम लोगों ने उनका स्थान खाली छोड़ा हुआ है। योगेंद्र यादव ने कहा कि इसी वजह से हमने नाम देने से पहले सरकार से कमेटी का ब्यौरा मांगा था। यादव ने बताया कि एमएसपी को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा नवंबर के महीने से राष्ट्रव्यापी आंदोलन की तैयारी कर रहा है। और बड़ी खबर, राष्ट्रपति चुनाव में हुआ बड़ा खेल, Congress ने मुर्मू और भाजपा नेताओं के खिलाफ चुनाव आयोग में दर्ज कराई शिकायत, लगाए रिश्वत देने के आरोप। ये आपको बता दें कि राष्ट्रपति चुनाव में प्रावधानों के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए कर्नाटक में Congress ने मंगलवार को NDA की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू और अन्य के खिलाफ चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज करा दी है। पार्टी ने आरोप लगाया कि कर्नाटक में सत्तारूढ़ भाजपा ने सत्रह और अट्ठारह जुलाई को अपने विधायकों को रिश्वत दी और अनुचित प्रभाव डाला। Congress विधायक दल के नेता सिद्धारमैया और प्रदेश Congress अध्यक्ष डी के शिवकुमार ने अपनी शिकायत में आरोप लगाया है कि जो विधायक मतदाता थे उन्हें एक फाइव स्टार होटल में शानदार ठहरने की व्यवस्था की गई थी। उन्होंने आरोप लगाया कि NDA के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष नलिन कुमार कटील, भाजपा के वरिष्ठ नेता बी एस येदियुरप्पा, विधानसभा में भाजपा के मुख्य सचेतक सतीश रेड्डी, मंत्रियों और भाजपा के अन्य वरिष्ठ नेताओं ने एक साथ मिलकर भाजपा के सभी विधायकों को यहां पर एक पांच सितारा होटल में तलब किया और राष्ट्रपति चुनाव में मतदान पर विधायकों को प्रशिक्षण सत्र की आड़ में आलीशान कमरे, भोजन, शराब, पेय पदार्थ और मनोरंजन प्रदान किया। Congress नेताओं ने आरोप लगाया कि भाजपा नेताओं की ये सभी हरकतें द्रौपदी मुर्मू की ओर से मतदाताओं, विधायकों को चुनाव के सूची पत्र को आगे बढ़ाने के लिए रिश्वत और अनुचित प्रभाव के अलावा और कुछ भी नहीं है। शिकायत में कहा गया है कि इन कृत्यों से भाजपा नेतृत्व ने मतदाताओं या विधायकों के चुनावी अधिकारों के स्वतंत्र प्रयोग में हस्तक्षेप किया है और एक फाइव स्टार होटल में उन पर भारी राशि खर्च की गई है। Congress नेताओं ने चुनाव आयोग से NDA से राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू, बोम्मई, येदियुरप्पा, कतील और रेड्डी द्वारा किए गए चुनावी अपराधों का संज्ञान लेने की अपील की है। उन्होंने राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव अधिनियम उन्नीस सौ बावन के प्रावधानों के साथ आईपीसी की विभिन्न धाराओं के तहत उनके खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज करने की भी मांग की है। सिद्धारमैया और शिवकुमार ने चुनाव आयोग से कहा कि वो राष्ट्रपति चुनाव के रिटर्निंग ऑफिसर को स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के हित में NDA उम्मीदवार के पक्ष में डाले गए सभी वोटों को अमान्य घोषित करने का निर्देश दें। और बड़ी खबर, संसद के मानसून सत्र में महंगाई बना बड़ा मुद्दा, लामबंद विपक्ष ने किया जोरदार प्रदर्शन, Rahul Gandhi ने भी लगाए नारे। आपको बता दें कि संसद के मानसून सत्र के दूसरे दिन लोकसभा की कार्यवाही शुरू होते ही विपक्षी सांसदों के हंगामे की भेंट चढ़ गई। विपक्ष के सांसदों ने महंगाई को लेकर जमकर नारेबाजी की, जिसके बाद सदन को कल तक के लिए स्थगित कर दिया गया। हालांकि संसद भवन में प्रदर्शन न करने को लेकर संसद कार्यालय ने नोटिस भी जारी किया, लेकिन विपक्ष ने आज नोटिस के बावजूद संसद परिसर में महात्मा गांधी की प्रतिमा के पास महंगाई को लेकर नारेबाजी की। इस प्रदर्शन में Rahul Gandhi भी मौजूद थे। इस प्रदर्शन में Congress सहित कई अन्य विपक्षी दलों ने भी हिस्सा लिया। महंगाई के खिलाफ संसद परिसर में हुए विपक्ष के प्रदर्शन में Congress ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। Congress उपाध्यक्ष Rahul Gandhi समेत मल्लिकार्जुन खड़गे, अधीर रंजन चौधरी, शशि थरूर, शक्ति सिंह गोहिल, रंजीत रंजन और प्रमोद तिवारी जैसे सांसदों ने जमकर प्रदर्शन किया। संसद भवन परिसर में गांधी जी की प्रतिमा के सामने जीएसटी, रसोई गैस सिलेंडर सहित अन्य वस्तुओं की बढ़ी हुई कीमतों के खिलाफ विपक्ष के प्रदर्शन में Congress सांसदों के अलावा samajvaadi party के सांसद रामगोपाल यादव, शिवसेना सांसद प्रियंका चतुर्वेदी सहित टीएमसी और वामपंथी दलों के नेता भी शामिल हुए। और बड़ी खबर, एल गणेशन बने बंगाल के नए राज्यपाल, न्यायाधीश प्रकाश श्रीवास्तव ने दिलाई शपथ। ये आपको बता दें कि जगदीप धनखड़ के इस्तीफा देने के बाद मणिपुर के राज्यपाल एल गणेशन ने पश्चिम बंगाल के नए राज्यपाल के रूप में शपथ ग्रहण की है। दरअसल NDA ने जगदीप धनखड़ को उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया है, जिसके बाद से धनखड़ ने राज्यपाल पद से इस्तीफा दे दिया था। bjp ने शनिवार को उपराष्ट्रपति पद के लिए धनखड़ की उम्मीदवारी की घोषणा की थी। वहीं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ का इस्तीफा स्वीकार कर लिया। आपको बता दें कि अब एल गणेशन ने पश्चिम बंगाल के नए राज्यपाल के रूप में शपथ ग्रहण की है।
अगली बड़ी खबर, बिहार पहुँचे किसान नेता राकेश टिकैत ने किया बड़ा ऐलान, बोले सरकार एमएसपी गारंटी कानून का करे ऐलान, नहीं तो होगा बड़ा आंदोलन। ये आपको बता दें कि किसान नेता राकेश टिकैत तीन दिवसीय दौरे पर बिहार पहुँचे। पटना आने के साथ ही एबीपी न्यूज ने राकेश टिकैत से बात की। इस दौरान राकेश टिकैत ने उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार जगदीप धनखड़ और एमएसपी को लेकर बड़ी बात कह दी है। जगदीप धनखड़ को उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार बनाए जाने को लेकर राकेश टिकैत ने कहा कि मैं राजनीतिक दल से जुड़ा नहीं हूं और ना ही राजनीतिक दलों से कोई लेना देना है। धनखड़ के लिए अलग अलग दलों से बात नहीं करूंगा और ना ही सपोर्ट करने को कहूंगा। राकेश टिकैत ने कहा कि मेरे किसान आंदोलन की देन है कि किसान के बेटे को उपराष्ट्रपति पद के लिए bjp ने उम्मीदवार बनाया है। जगदीप धनखड़ जहां जाएंगे कहेंगे कि मैं किसान का बेटा हूं। किसान शब्द से bjp डरी हुई है। उन्होंने कहा कि सरकार एमएसपी गारंटी कानून लागू करे, नहीं तो फिर से आंदोलन होगा। उन्होंने कहा कि जगदीप धनखड़ को उपराष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार बनाने से राजस्थान विधानसभा चुनाव में bjp को फायदा होगा या नहीं, ये तो समय बताएगा। मैं तो भविष्य में भी किसी राजनीतिक दल में नहीं जाऊंगा, ना ही अपना राजनीतिक दल बनाऊंगा। सड़क पर किसानों के लिए लड़ाई लड़ते रहेंगे, आंदोलन करते रहेंगे। किसान नेता राकेश टिकैत ने साफ कर दिया है कि सरकार जल्द से जल्द एमएसपी गारंटी कानून का ऐलान करे, नहीं तो फिर से बड़ा आंदोलन होगा। अगली बड़ी खबर, संसद के मानसून सत्र में गूंजा अग्निवीर स्कीम में जाति का मुद्दा, केंद्र सरकार पर हमलावर हुआ विपक्ष। ये आपको बता दें कि सेना में भर्ती की नई प्रक्रिया वाली केंद्र सरकार की अग्निवीर योजना में अब एक नया विवाद पैदा हो गया है। महज चार साल के लिए ही सेना में भर्ती वाली इस योजना का सभी विपक्षी दल पहले से ही विरोध कर रहे थे और अब इन अग्निवीरों से जाति प्रमाण पत्र मांगे जाने को लेकर नया बवाल खड़ा हो गया है। बिहार में bjp के साथ मिलकर सरकार चला रही jdu ने भी इस स्कीम में जाति प्रमाण पत्र मांगे जाने की मंशा पर सवाल खड़ा कर दिया है। दरअसल बिहार में bjp सहयोगी jdu सहित पूरे विपक्ष का कहना है कि जब सेना में आरक्षण लागू नहीं होता तब अग्निवीरों से जाति प्रमाण पत्र मांगने की क्या आवश्यकता है। विपक्षी दलों का आरोप है कि सरकार सेना में जाति के आधार पर छंटनी और भेदभाव करना चाहती है। jdu के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने भी अपने ट्विटर पर कहा कि माननीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी सेना की बहाली में जाति प्रमाण पत्र के साथ में जाति धर्म की जानकारी देने लेने का यदि सदुपयोग है तो स्पष्ट होना चाहिए, अन्यथा इसके दुरुपयोग की आशंका देशवासियों में वाजिब है। कृपया आशंकाएं दूर करें। और अब सरकार ने आशंकाएं दूर की हैं। आपको बता दें कि सत्तारूढ़ भाजपा ने आरोप लगाया है कि आलोचक सेना का अनादर और अपमान कर रहे हैं और युवाओं को सड़कों पर प्रदर्शन करने के लिए भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। राजनाथ सिंह ने इन आरोपों को खारिज करते हुए संसद परिसर में पत्रकारों से कहा, मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि ये एक अफवाह है। आजादी से पहले जो भर्ती व्यवस्था थी वो अब भी जारी है और उसमें कोई भी बदलाव नहीं हुआ है।
अगली बड़ी खबर, मुख्यमंत्री के करीबियों पर ईडी ने कसा शिकंजा, हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि को किया गया गिरफ्तार। आपको बता दें कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के करीबियों पर ईडी ने शिकंजा कस लिया है। अब ईडी ने रांची में कथित अवैध खनन से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को गिरफ्तार कर लिया है। ईडी के अधिकारियों की घंटों पूछताछ के बाद मिश्रा की गिरफ्तारी हुई है। ईडी ने बीती आठ जुलाई को पंकज मिश्रा और उनके सहयोगियों से जुड़े कुल उन्नीस ठिकानों पर तलाशी ली थी। ईडी ने साहेबगंज, बरहेट, राजमहल और मिर्जा चौकी में पंकज मिश्रा और उनके सहयोगियों से जुड़े 19 ठिकानों पर छापेमारी की थी। रेड के दौरान ईडी ने 19 करोड़ रुपए बरामद किए थे। इस मामले में ईडी ने पंकज मिश्रा समेत कई अन्य आरोपियों के खाते सील किए थे, जिनमें 36 करोड़ रुपए जमा थे। अगली बड़ी खबर, उद्धव ठाकरे ने भाजपा पर बोला बड़ा हमला, कहा तीर चाहे जितने भी ले लो, धनुष तो मेरे पास है, शिवसेना को तोड़ रही भाजपा। ये आपको बता दें कि शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने पार्टी में जारी अंतरकलह के बीच पहली बार भाजपा पर तीखा हमला बोला है। उद्धव ठाकरे ने एक मीटिंग के दौरान कहा कि शिवसेना में विभाजन की स्थिति बागियों के चलते नहीं बल्कि भाजपा की वजह से पैदा हुई है। यही नहीं, उन्होंने कहा कि आप लोग चाहे जितने भी तीर लेकर भाग जाएं, ये याद रखना कि धनुष तो मेरे पास है। उद्धव ठाकरे के इस बयान को पार्टी के सिंबल के लिए जारी लड़ाई से जोड़कर देखा जा रहा है। उन्होंने कहा कि ठाकरे संकट से नहीं डरते। उद्धव ठाकरे ने संकल्प व्यक्त किया है कि चाहे जितने ही संकट आ जाएं, हम लड़ेंगे और नए सिरे से पार्टी का निर्माण करेंगे। और बड़ी खबर 2024 के लिए अभी से एक्शन मोड में आ गई bjp. 2019 की हारी हुई सीटों पर भगवा फहराने का रोड मैप हुआ तैयार। ये आपको बता दें कि साल 2022 में मिशन 2024 की जीत का ब्लूप्रिंट bjp ने अब तैयार कर लिया है और इस ब्लूप्रिंट को अमली जामा पहनाने के लिए bjp चुनावी एक्शन मोड में आ गई है। लोकसभा चुनाव में अभी दो साल का समय बचा हुआ है और उससे पहले अभी कई राज्यों में vidhansabha चुनाव भी होने बाकी हैं। इसके बावजूद bjp ने अभी से लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियां शुरू कर दी हैं। bjp की अभी से प्लानिंग के पीछे सोच है कि साल 2019 में लोकसभा के चुनाव हुए और प्रधानमंत्री nerendra modi के नेतृत्व में bjp ने प्रचंड बहुमत से जीत हासिल की, लेकिन कुछ सीटें ऐसी थीं जहां पर bjp बहुत कम मार्जिन से हार गई या फिर नंबर दो पर रही। इन सीटों पर जीतने की तैयारी अब bjp अभी से कर रही है। ये थी अब तक की बेहद बड़ी खबरें। यदि आप भी चाहते हैं कि भारत जल्द से जल्द कोविड मुक्त हो जाए तो इस वीडियो को लाइक कर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन जरूर दबा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।